जय हिंद साथियों, आज से हम रेजिमेंटल सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। जो भी युवा साथी indian army में आना चाहते हैं या indian army में आने की तैयारी कर रहे हैं और उन लोगों को जिनके घर परिवार में पहले फ़ौज में कोई नहीं होता तो उनको indian army के रेजिमेंटों के बारे में पता नहीं होता कि Army Ordnance Corps क्या होती है, कोर ऑफ सिग्नल क्या होती है, या कोर ऑफ ईएमई क्या होती है, या बंगाल इंजीनियर या ब्रिगेड ऑफ द गार्ड्स या मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री क्या होती है, उनको नहीं पता होता है। तो आज से हमने एक रेजिमेंटल सीरीज़ शुरू की है। आपको हफ्ते में एक रेजिमेंट के बारे में, चाहे वो इन्फेंट्री, चाहे कोर, चाहे मैकेनाइज, चाहे आर्मड की भी हो सकती है। धीरे धीरे करके हम हर एक रेजिमेंट या उसके ग्रुप के इतिहास के बारे में आपको बताएंगे, जिससे कि आपको भी बिल्कुल अपने सेना के प्रति और गौरवान्वित महसूस होगा और साथ ही उस रेजिमेंटल या कोर का आपको इतिहास पता चलेगा। और साथ ही आप जानेंगे कि जब आप लोगों को Trade दिया जाता है किस आधार पे दिया जाता है, जब आप Trade की तैयारियां करते हैं, जो डायरेक्ट Trade के लिए अप्लाई करते हैं, चाहे TECHNICAL का, तो TECHNICAL के थ्रू आप कौन कौन सी रेजिमेंट में जा सकते हो। और साथ ही हर रेजिमेंटल का एक अलग अलग काम होता है, तो किस कैसे उस रेजिमेंटल का क्या विशेष काम होता है आपको रेजिमेंटल डायरीज या रेजिमेंटल सीरीज़ में आपको पता चलेगा। तो रेजिमेंटल सीरीज़ की आज इस पहले एपिसोड में हम बात करने वाले हैं Army Ordnance Corps की। यानी कि आप लोगों को पता ही होगा कि आप लोगों ने indian army में देखा होगा, आपने व्हीकल्स देखे होंगे, ये हमारी स्टालिन है, काफ़ी आप लोगों ने शॉर्ट वीडियो रील्स में देखे होंगे, या आपने बहुत सारी जब छब्बीस जनवरी की परेड होती है तब आपने हमारे कई प्रकार के गोला बारूद उनका डिस्प्ले देखा होगा। तब आपके मन में एक चीज़ पता चलती होगी कि यार ये आते कहाँ से हैं, इशू कैसे होते हैं, कैसे मिलते हैं। तो जिस प्रकार एक सैनिक जब तैयार होता है, सबसे पहले आप लोग अभी जैसे indian army की आने की तैयारी कर रहे हो, अभी आप लोग एक फ्रेशर हो, जब आप सेलेक्ट हो जाओगे उसके बाद भर्ती होकर अपने रेजिमेंटल में आओगे Trade के आधार पे, तो आपको अपने रेजिमेंट में ट्रेनिंग पूरी होने तक रिक्रूट बोला जाता है। और रिक्रूट की जब ट्रेनिंग पूरी हो जाती है उसके बाद में उसको उस रेजिमेंटल या उस कोर का उसको बोलते हैं, हाँ अगर सिपाही है तो SOLDIER, उसके बाद में जैसे जैसे सर्विस बढ़ती जाती है उसका रैंक बढ़ते जाता है, अग्निवीर को छोड़ के। लेकिन अग्निवीर भी सेना का ही पार्ट है और एक सैनिक है, वो भी अपने आप जो अग्निवीर बन रहे हैं वो अपने आप को किसी से कम ना आके। साथ ही आप ऐसा सोचना कि चार साल के लिए हमारा एक ट्रेनिंग पीरियड है और चार साल के बाद में हम लोग अपना फाइनल indian army की जो चीज़ वो रैंक होती है वो हमको मिल जाएगी, तो ऐसा सोच के आगे बढ़ना। तो आज बात करने वाले हैं हम indian army के Army Ordnance Corps की। Army Ordnance Corps में कौन कौन से Trade आते हैं ये बताऊं, उससे पहले आपको थोड़ा बहुत इसका इतिहास बताना निहायत जरूरी समझता हूं। दोस्तों आर्मी जो आयुध कोर है, इसकी जो हम इसका जो स्थापना दिवस मनाते हैं वो मनाते हैं हम आठ अप्रैल को। अगर देखा जाए, अगर जो इसकी शुरुआत या इसका जो आप बोल सकते हैं कि जो उसकी स्थापना हुई थी वो हुई थी 8 अप्रैल 1775 को तकरीबन, और जो कि अभी वर्तमान में अब ये पहले ब्रिटिश के उसमें थी, अब अब 1947 जब से हमारा देश आज़ाद हुआ तब से अब वो हमारी बन गई है indian army की Army Ordnance Corps. और पहले बंगाल सेना के अंडर में थी, जो कि ब्रिटिश की ईस्ट इंडिया कंपनी और उसमें जो बंगाल के जो बंगाल सेना थी तो उनके उसमें ये इसका स्थापना की गई थी। आयुध बोर्ड की स्थापना क्यों की थी? क्योंकि ब्रिटिश सैनिकों का प्रभाव जो है बढ़ते जा रहा था और उनको जो ज़रूरत, जो रसद की जो चीज़ें हैं उस चीज़ की आपूर्ति के लिए, उसके एक भंडारण के लिए एक आयुध डिपो की ज़रूरत पड़ी, तब इसका गठन किया गया था। अब इंडिया जब भारत आज़ाद हुआ तो इसके साथ में सारी चीज़ इंडिया की अपने ढंग से चलने लगी, तब ये आर्मी की Army Ordnance Corps बनी। अगर अगर बात करें शुरुआत की तो बंगाल सेना के तत्कालीन commander in chief lieutenant general sir John Clavering की रिपोर्ट को स्वीकार करते हुए 8 अप्रैल 1975 को आयुध बोर्ड की स्थापना की गई थी और अभी वर्तमान में ये आर्मी की Army Ordnance Corps है। तो इतना इतिहास काफ़ी है और पुराने इतिहास के लिए आप गूगल पे कहीं पे भी आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी और साथ ही टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप भर्ती हो गए Army Ordnance Corps के थ्रू तो जब आपका ट्रेनिंग स्टार्ट होता है जीरो वीक में पूरा उस रेजिमेंट या कोर का इतिहास ही बताया जाता है। वहाँ पर आप चीज़ों के साथ में, डेमो के साथ में, प्रदर्शनी के साथ में आप लोग देखेंगे कि आपके रेजिमेंटल या कोर का क्या गौरवान्वित इतिहास है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि इसकी ज़रूरत अभी क्या है, क्या इसका काम होता है। आपने देखा होगा कि जब एक सैनिक भर्ती होता है उसकी ट्रेनिंग चलती है। अब एक सिविलियन लड़का से एक वो सैनिक बनता है, जब उसकी ट्रेनिंग चलती है यानी उसको सैनिक बनाने की, तो सबसे पहले उसके ड्रेस चेंज हो जाती है। आपने देखा होगा सिविल में आप मनमर्जी कोई से भी ड्रेस पहनो, लेकिन आर्मी में आपने ऑलिव ग्रीन ड्रेस देखा होगा जिसको हम सरोनियम ड्रेस बोलते हैं, साथ ही आपको चितकबरी ड्रेस बोलते हैं जिसको जिसको हम कॉम्बैट ड्रेस बोलते हैं, तो आपने वो चीज़ देख ली होगी। तो आर्मी में विभिन्न ट्रेनिंग या विभिन्न प्रोग्राम के हिसाब से अपनी अलग अलग ड्रेस होती है और वो ड्रेस आपको जो मिलती है वो मिलती है आपको Army Ordnance Corps के द्वारा। आपने देखा होगा कि फायरिंग के टाइम पे कुछ जवान जो है इक्विपमेंट्स पहनते हैं, जिसको आगे को पाउच देखे होंगे आपने और पीछे एक हैवरशैक बैग देखा होगा। तो उसी प्रकार आर्मी में अपने अलग अलग इक्विपमेंट्स होते हैं, चाहे पैर के इंकलेट हो, चाहे आपके शूज हो, चाहे आपकी ड्रेस हो, कोई भी आपका पहनने संबंधी जो चीज़ भी सामान होता है वो हमें इशू करती है हमारी Army Ordnance Corps. ये तो हो गया आपका ड्रेस का। उसके बाद में आपके काम आने वाले वेपन्स, यानी कि जो आपके वेपन्स होते हैं, चाहे स्मॉल वेपन हो, चाहे आपके बड़े वेपन्स हो या आपके ऑटोमेटिक वेपन हो, चाहे उसमें आपके चाहे रॉकेट लॉन्चर हो या आर्टिलरी के आपके तोप हो, कोई भी चीज़ जो भी सैन्य सामग्री होती है जो लड़ाई में काम आने वाली होती है, तो जो इशू करती है वो करती है हमारी Army Ordnance Corps. इसी के साथ ही गोला बंदूक, गोला बारूद, इन सब का जो भंडारण और इसको जो आपका यूनिट वाइज या आप कह सकते हैं कि आपके रेजिमेंट वाइज जो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है वो भी किया जाता है आपकी Army Ordnance Corps के बारे में। उसी प्रकार चाहे हमारे व्हीकल की हो, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो हमारे indian army की जो व्हीकल्स होती हैं, आपने देखा होगा जैसे स्टालियन है, ये देखा होगा आपने अशोका लेलैंड की, उसी प्रकार लाइट मोटर व्हीकल होते हैं, आपने जीप देखी होगी, जिप्सीज देखी होंगी। तो ये सब भी जो हमें आर्मी की, जैसे आपने पैरा स्पेशल फोर्स कमांडो देखी होगी, लेकिन उसमें कमांडोज के जो हथियार होते हैं वो भी Army Ordnance Corps से आते हैं, जो उनकी गाड़ीज होती हैं वो भी Army Ordnance Corps के थ्रू आती है, जो उनकी ड्रेस होती है वो भी Army Ordnance Corps के द्वारा ही दी जाती है। उसी प्रकार indian army में कोई भी जवान हो, कोई भी रेजिमेंटल हो, तो उसका जो वेयरिंग का यानी जो कपड़े, इक्विपमेंट, गोला बारूद, सारी चीज़ें हमें Army Ordnance Corps के थ्रू ही दी जाती हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया मेन ज़रूरत है कि Army Ordnance Corps हमारे लिए जो रक्षा उपकरण प्लस हमारे लिए जो एक सैनिक के काम आने वाली जो चीज़ें हैं वो चीज़ बनाती है, चाहे ट्रांसपोर्टेशन की हो, चाहे आपके कपड़ों की हो, चाहे आपके इक्विपमेंट्स की हो। अब बात कर लेते हैं Army Ordnance Corps में किस किस Trade के बंदे आते हैं। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि इसमें SOLDIER GD में भी आप आ सकते हो, SOLDIER CLERK में भी आ सकते हो। तो आप बोलोगे सर SOLDIER GD कैसे, क्योंकि SOLDIER GD हर indian army के में आप चाहे इन्फेंट्रीज में जाएं, चाहे आप कोर में जाएं, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको इन्फेंट्री और कोर का डिफरेंस बताना हो तो आई बटन पे वीडियो है, आप लोगों को पता चल जाएगा कि इन्फेंट्री और कोर में क्या अंतर होता है। तो उन सब की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ही अलग अलग। तो फ्रेंड्स indian army में हर किसी रेजिमेंट में, चाहे कोर और इन्फेंट्री हो, उसमें SOLDIER GD Trade भी होता है और SOLDIER CLERK भी Trade होता है। तो SOLDIER CLERK से भी आप ऑर्डिनेंस में जा सकते हैं, जीडी से भी आप ऑर्डिनेंस में जा सकते हैं, TRADESMAN टेंथ पास से भी जा सकते हैं, TRADESMAN एट पास से भी जा सकते हैं, छोड़ के नर्सिंग स्टैंड और या sepoypharma, ये इन चीज़ों के लिए AMC है। बाकी आप क्लर्क के थ्रू भी जा सकते हैं और आप ये SOLDIER GD के थ्रू भी आप Army Ordnance Corps में जा सकते हैं। आप बोलेंगे सर क्लर्क का क्या काम होता है, तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो भंडारण होता है अपना आर्मी का या Ordnance Corps का, तो उसकी जो एक उसका पूरा जो एक लेजर मेंटेनिंग होता है या उनको लेना, अपने स्टॉक में रखना, फिर डिस्ट्रीब्यूट करना, तो इन सब चीज़ों के साथ में अधिकारी के साथ साथ में एक पूरा एक पैटर्न बना रहता है कि अधिकारियों के पास में ये फुल ओवरऑल चार्ज रहेगा, उसके जो सुपरविजन वो जीसीओस करेंगे या चार्ज किसी एनसीओ या किसी जवान के हाथ में होता है। तो इस चीज़ के क्रम में इसलिए सारे Trade इसमें अप्लाई किए जाते हैं। तो indian army की Ordnance Corps के आपको काम और आपको Trade पता चल गया होगा कि किस किस Trade पे आप लोग Army Ordnance Corps में भर्ती हो सकते हैं और इसमें जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी Army Ordnance Corps की जानकारी। अगर इस वीडियो में कोई पॉइंट Army Ordnance Corps से या आपके मन में कोई भी शंका अगर आपकी Army Ordnance Corps की मतलब रिलेटेड कोई चीज़ रह गई होगी तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखें। आपके कमेंट्स के आधार पर मैं अगली वीडियो या संडे क्यू एन ए में वो आपके पॉइंट्स लेके आपके डाउट कर, को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो आज हमारे रेजिमेंटल सीरीज़ में पहला Army Ordnance Corps के बारे में यही जानकारी थी। अगर आपको और डिटेल्स या कुछ और और चीज़ मतलब आपके मन में कुछ और चल रहा होगा नहीं यार मुझे ये भी जानना था, तो कमेंट्स में करें। कमेंट्स के आधार पर मैं आपको संडे क्यू एन ए में वो चीज़ जरूर क्लियर करूँगा। तो मुझे अपने बड़े भाई को इजाज़त, मिलते हैं फिर एक दमदार वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए Ex-army soldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।